BA third year geography practical भाग दो, विषय है बेलनाकार प्रक्षेप। इससे पहले हम बेलनाकार प्रक्षेप को पढ़ने से पहले आपको बता दें कि प्रक्षेप क्या होते हैं, किसे कहते हैं, कितने प्रकार के होते हैं, इन सब का अध्ययन हम पहले कर चुके हैं। नमस्कार, B L Sharma geography classes में आपका स्वागत है। यदि आप इस पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले वीडियो की जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। लीजिए प्रारंभ करते हैं। पहला प्रश्न आता है, आर एफ एक अनुपात तीस करोड़ मापनी पर एक समदूरस्थ बेलनाकार प्रक्षेप की रचना कीजिए जिस पर संसार का मानचित्र बनाया जा सके। इसमें अक्षांश और देशांतर रेखाओं का अंतराल तीस डिग्री है। इसमें दो चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, एक इसका आर एफ है और एक इसमें अंतराल है। दूसरा, इसमें समदूरस्थ बेलनाकार प्रक्षेप का निर्माण करना है। लीजिए हल करते हैं इस क्वेश्चन को। पहले जो स्टेज आती है इसमें हम देखते हैं ग्लोब का अर्धव्यास क्या है। अर्धव्यास अर्थात हमें आर ज्ञात करना है। आर ज्ञात करने का जो सूत्र है, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटा में निरूपक भिन्न का हर। तो यहाँ पर आर जो दिया गया है पृथ्वी का अर्धव्यास, पृथ्वी का अर्धव्यास है, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास तिरसठ करोड़ पचास लाख। इसमें भाग देंगे निरूपक भिन्न के हर का तीस करोड़ का भाग देंगे तो अपने पास में संख्या आ जाएगी दो पॉइंट एक सेंटीमीटर, क्योंकि ये गणना किसमें है, सेंटीमीटर में है। इसके बाद दूसरी स्टेज पर हमें ज्ञात करना है भूमध्य रेखा की लंबाई। तो भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात करने का सूत्र है two pi R. Two pi R, two pi R का जो मतलब है दो गुणा बाईस बटा सात गुणा दो पॉइंट एक। दो पॉइंट जो एक हैं ये हम पहले ज्ञात कर चुके हैं पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास। बाईस बटा सात है पाई का मान और दो इसमें दिए हैं, तो इसका मान अपने पास में आता है तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर, याद रखना है। इसके बाद आता है तीसरी स्टेज। तीसरे स्टेज में हम दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल ज्ञात करते हैं। अंतराल ज्ञात करने का सूत्र है टू पाई आर गुणा अंतराल बटा में तीन सौ साठ। तो यहाँ अपने पास में टू पाई आर क्या है, तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर। अंतराल कितना है जो पहले हम बता चुके हैं, देखिए तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर गुणा तीस, ये तीस क्या है, अंतराल जो प्रश्न में दिया गया है, बटा में तीन सौ साठ का भाग देंगे तो अपने पास में संख्या आ जाएगी जीरो पॉइंट पाँच पाँच सेंटीमीटर। तो तीनों गणनाएं आपको याद रखनी है। दो पॉइंट एक पृथ्वी का अर्धव्यास, तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर टू पाई आर यानी भूमध्य रेखा की लंबाई, और पॉइंट पाँच पाँच दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल। अब हम इसको यहाँ लिख लेते हैं। आर बराबर दो पॉइंट एक सेंटीमीटर पृथ्वी का अर्धव्यास है ये, टू पाई आर है भूमध्य रेखा की लंबाई तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर, दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल पॉइंट पाँच पाँच सेंटीमीटर और हमें अक्षांश और देशांतरीय जो अंतराल दिया गया है वो है तीस डिग्री। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, तेरह पॉइंट तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर की एक रेखा खींच लेनी है। इसके दोनों किनारों पर खड़ी रेखाएं खींचनी है। उसके पश्चात आप इस पर पॉइंट पाँच पाँच सेंटीमीटर की दूरी लेंगे और पॉइंट पाँच पाँच सेंटीमीटर की दूरी लेकर के इन खड़ी रेखाओं पर आपको निशान लगाने हैं। इस पर निशान लगाने हैं पॉइंट पाँच के और पॉइंट पाँच के इस खड़ी रेखा पर आपको निशान लगाने हैं। जैसे आपने ऊपर निशान लगाए उसी प्रकार से आपको ऊपर से इधर नीचे भी निशान लगाने हैं। कहाँ से लगाने शुरू करने हैं, इस भूमध्य रेखा से। ये जो भूमध्य रेखा है जीरो डिग्री बोलते हैं इसको, इस जीरो डिग्री से ऊपर की ओर पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की दूरी लेकर के आपको निशान लगा लेने हैं। ऐसे ही निशान आप इसके भूमध्य रेखा के दक्षिणी भाग में लगाने हैं। अब कितने निशान लगाने हैं आपको ये निर्धारित करता है यहाँ पर तीस डिग्री। तीस डिग्री अंतराल जो दिया गया है, एक भूमध्य रेखा से उत्तर में नब्बे डिग्री अक्षांश होते हैं, आप जानते हैं, दक्षिण में नब्बे डिग्री अक्षांश होते हैं। तो अंतराल कितने का है, तीस डिग्री का है, तो इसमें आप तीस का भाग दे देंगे तो अपने पास में आ जाएगा कितना, तीन। तो आपको भूमध्य रेखा से ऊपर कितने निशान लगाने हैं, तीन निशान ऊपर लगाने हैं और तीन निशान इधर नीचे लगाने हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ निशान लगा लेंगे। निशान लगाने के बाद में आप इन निशानों को मिलाएंगे इस तरीके से। तो यहाँ पर ये जो है ये जीरो डिग्री, तीस डिग्री, फिर साठ डिग्री और नब्बे डिग्री, इस तरीके से। इसी प्रकार से दक्षिणी गोलार्ध में भी आप निशान लगा लेंगे। ये तो हो गई अक्षांश रेखाएं। इसके बाद में आपको देशांतर रेखाएं निर्धारित करनी है, तो उसके लिए वही पॉइंट पाँच पाँच सेंटीमीटर की दूरी लेंगे और आप इसमें निशान लगाएंगे भूमध्य रेखा पर इस तरीके से। अब इस पर कितने निशान लगाने हैं तो आप इसके अंदर बता सकते हैं। अंतराल कितना है, तीन सौ साठ का है। तो इसके अंदर कितनी डिग्रियां होती हैं एक वृत्त में, तीन सौ साठ डिग्री होती हैं। तो तीन सौ साठ डिग्री में आपको तीस का भाग देना है, तो आपके पास में कितनी आ गई, बारह तो आपको इसके ऊपर कितने निशान लगाने हैं? भूमध्य रेखा पर बारह निशान लगाने हैं। खड़ी रेखा में जीरो डिग्री से उत्तर की ओर आपने तीन लगाए थे, इधर दक्षिण की ओर आपने तीन लगाए थे। अब इसमें जो देशांतर रेखाएं आप खड़ी रेखाएं इस तरीके से खींचेंगे, उन खड़ी रेखाओं में आपको बारह निशान यहाँ पर लगा लेने हैं। तो निशान लगाने के बाद इन रेखाओं को इस तरीके से आप मिलान कर देंगे। तो ये हो गया आपकी देशांतर रेखाएं। तो इस तरीके से अपने पास में एक अक्षांश और देशांतर रेखाओं का जाल बन करके तैयार हो जाएगा। इसका जो मध्य भाग है, जिसको हम क्या कहते हैं, भूमध्य रेखा कहते हैं। अब इसके ऊपर हमें अक्षांश और देशांतर रेखाएं निर्धारित करनी है। तो यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले जीरो डिग्री अक्षांश, उत्तर में फिर तीस डिग्री अक्षांश, साठ डिग्री अक्षांश, नब्बे डिग्री अक्षांश। ये अक्षांश दर्शाती हैं उत्तरी गोलार्ध को। इसी प्रकार से दक्षिणी गोलार्ध में तीस डिग्री अक्षांश, साठ डिग्री अक्षांश और नब्बे डिग्री अक्षांश, ये अक्षांश दर्शाती हैं दक्षिणी गोलार्ध को। ये तो हो गई अक्षांशों की रेखांकन। इसके बाद में हम देशांतर रेखाओं का रेखांकन करेंगे। इसके लिए जो बीच की रेखा है, बीच की, उसमें लिखेंगे सबसे पहले जीरो डिग्री अक्षांश, फिर उसके दाएं तरफ तीस डिग्री, साठ, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ पचास डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री। तो इस प्रकार से जीरो डिग्री के पूर्व में, जीरो डिग्री के जो यहाँ जीरो डिग्री अक्षांश रेखा खींच, देशांतर रेखा खींची गई है, इसके पूर्व में एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखाएं दर्शानी है और इसके पश्चिम में जीरो डिग्री के पश्चिम में एक सौ अस्सी डिग्री देशांतर रेखाएं दर्शानी है। तो ये गणना कहाँ तक रहेगी? एक सौ अस्सी डिग्री तक रहेगी। और यहाँ लिख देंगे पूरब। इसी तरीके से पश्चिम में तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ पचास डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री, और यहाँ लिख देंगे पश्चिम में। तो इस तरीके से आपका प्रक्षेप में निर्माण हो जाता है। ऊपर लिखेंगे समदुरुस्त बेलनाकार प्रक्षेप और इसका आरएफ है एक अनुपात तीस करोड़। तो इस तरीके से आप इस समदुरुस्त बेलनाकार प्रक्षेप का निर्माण कर लेंगे। और ये बीच की जो रेखा है यहाँ पर लिखेंगे ग्रीनविच रेखा। इसके बाद दूसरा प्रश्न आता है, आरएफ एक अनुपात पच्चीस करोड़ चालीस लाख की मापनी पर एक समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप की रचना कीजिए जिस पर संसार का मानचित्र बनाया जा सके। अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं का अंतराल तीस डिग्री है। तो इसमें हल करते हैं इसको उसी प्रकार से, स्टेज वही है। सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे ग्लोब का अर्धव्यास, अर्थात आर अपने को ज्ञात करना है। इसके बाद में सूत्र है पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटा में निरूपक भिन्न का हर।
आर बराबर तिरसठ करोड़ पचास लाख बटा पच्चीस करोड़ चालीस लाख का इसमें हम भाग देंगे तो अपने पास में आ जाता है 2.5 सेंटीमीटर। ये पृथ्वी का अर्धव्यास हमने क्या ज्ञात किया है? ग्लोब का अर्धव्यास, यानी पृथ्वी का अर्धव्यास ज्ञात किया है 2.5 सेंटीमीटर। इसके बाद दूसरी स्टेज पर भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात करनी है। Two pi R, two pi R में देखिए आप दो गुणा बाईस गुणा दो पॉइंट पाँच बटा में सात, तो आपको पता ही है दो, दो का मान पाई का मान बाईस बटा सात है और दो पॉइंट पाँच है ये आर है पृथ्वी का अर्धव्यास। इसका हल आ जाता है पंद्रह पॉइंट सात सेंटीमीटर। अर्थात भूमध्य रेखा की लंबाई दर्शाने के लिए कितनी लंबाई रेखा खींचनी पड़ेगी आपको? पंद्रह पॉइंट सात सेंटीमीटर की रेखा यहाँ पर खींचनी होगी। इसके बाद में तीसरी स्टेज पर दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल आपको ज्ञात करना है। उसका सूत्र आपको बताया था टू पाई आर गुणा अंतराल बटा में तीन सौ साठ। तो यहाँ पर टू पाई आर कितना है? पंद्रह पॉइंट सात सेंटीमीटर। अंतराल कितना है आपको बताया था तीस डिग्री और तीन सौ साठ का इसमें भाग देंगे और इसमें अपने पास में संख्या आ जाएगी एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर की। तो इस तरीके से आपको ये सारी गणनाएं आपको याद रखनी है। पहले क्या ध्यान रखना है, दो पॉइंट पाँच पृथ्वी का अर्धव्यास, फिर भूमध्य रेखा की लंबाई और उसके बाद में दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर। हम इसको लिख लेते हैं। यहाँ पर आर दिया गया है दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर, भूमध्य रेखा की लंबाई पंद्रह पॉइंट सात सेंटीमीटर, दो देशांतर रेखाओं का अंतराल एक पॉइंट तीन सेंटीमीटर और अक्षांश देशांतर ये अंतराल है तीस डिग्री का। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, दो पॉइंट कितनी, दो पॉइंट पाँच सेंटीमीटर की दूरी लेकर के एक अर्धवृत्त बना लेंगे। इस तरीके से आपको एक अर्धवृत्त का निर्माण करना है। अर्धवृत्त में यहाँ पर ये जो भाग है ये एन को दर्शाता है उत्तरी गोलार्ध को, ये भाग दर्शाता है साउथ। तो इस तरीके से उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध को यहाँ दर्शाने वाला। इसके बाद में इसमें एक मध्य से पूर्व से पश्चिम की ओर एक रेखा खींचेंगे। इसके बाद में यहाँ तीस डिग्री के अंतराल से, यहाँ डिग्री का अंतराल कितना है, तीस डिग्री है, तो तीस डिग्री के अंतराल से आपको यहाँ पर ये वृत्त पर कोण बनाने हैं उत्तरी गोलार्ध में और इसी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में। ये तीस डिग्री कौन सी है, तीस डिग्री का अंतराल ये यहाँ दिया गया है और इसी तरीके से आप इन पर ये तीस डिग्री के अंतराल से यहाँ पर कोण बनाएंगे। पहला तीस डिग्री उत्तरी गोलार्ध में, साठ और नब्बे। इस तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में तीस डिग्री, साठ और नब्बे।
अब यहाँ पर एक सामने खड़ी रेखा खींचेंगे जो यहाँ से स्पर्श करती हुई जाएगी, किसके, भूमध्य रेखा को स्पर्श करेगी। इस वृत्त को यहाँ स्पर्श करना है, ध्यान रखना है, अंदर नहीं डालना इसको, इस वृत्त के अंदर इसको स्पर्श करते हुए यहाँ दर्शाना है। इसके बाद में इस खड़ी रेखा को स्पर्श करती हुई इसमें ये कल्पना की जाती है कि प्रकाश है वो अनंत दूरी से आ रहा है, तो उत्तरी गोलार्ध से ये रेखा यहाँ पर इस पर मिलान करवाना है इस तरीके से। दूसरी रेखा आप देख रहे हैं इस तरीके से मिलान करना है, तीसरी रेखा का इस तरीके से मिलान करना है, उसके बाद चौथी रेखा का इस तरीके से, और अंत में इस तरीके से इसका मिलान कर देना है। इस तरीके से आपको सर्वप्रथम इसका निर्माण करेंगे। इसके बाद में आपको एक दूरी लेनी है, कितनी दूरी लेनी है वो आप बताएंगे। 15.7 सेंटीमीटर की एक रेखा दूरी लेंगे और वो यहाँ से इस स्थान से वृत्त को स्पर्श करती हुई एक 15.7 सेंटीमीटर की एक लंबी रेखा खींचेंगे। इस प्रकार से यहाँ पर दूसरी जो अलग रेखा है वो यहाँ से स्पर्श करती हुई इस रेखा के समांतर, देखिए यहाँ पर यहाँ से स्पर्श करती हुई रेखा आपको आगे खींचनी है। उसके बाद इसी तरीके से इनको स्पर्श करती हुई, यहाँ से स्पर्श करती हुई सीधी रेखा खींचनी है, यहाँ से स्पर्श करती हुई रेखा खींचनी है जो इसके समांतर होनी चाहिए, ये इसके समांतर होनी चाहिए। उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में इस तरीके से रेखाएं आप खींच देंगे। अब आपको करना क्या है, यहाँ पर 1.3 सेंटीमीटर की दूरी लेनी है और 1.3 सेंटीमीटर की दूरी लेकर के आपको यहाँ इस देशांतर रेखा के समांतर इस भूमध्य रेखा पर निशान लगाने हैं। इस भूमध्य रेखा पर आपको निशान लगाने हैं। कितना निशान लगाएंगे, 1.3 सेंटीमीटर का। 1.3 सेंटीमीटर का निशान लगा करके और एक खड़ी रेखा खींचेंगे। ध्यान रखना है ये खड़ी रेखा जितनी यहाँ से अंतराल रखती है उतना ही अंतराल ये नीचे से भी होना चाहिए। ये ऊपर से और नीचे से लंबाई और इसकी चौड़ाई बराबर होनी चाहिए, अन्यथा अगर आप इसमें अंतराल अलग अलग रखेंगे तो ये गलत हो जाएगा। इस तरीके से आप इस पर सभी रेखाएं खींच, निशान लगाकर रेखाएं खींच देंगे। ये कितनी रेखाएं होंगी ये आपको मैंने अभी बताया था, 13 रेखाएं होंगी ये। तो इस तरीके से आप इस डायग्राम का निर्माण कर देंगे। अब अपने पास में बनकर के ये डायग्राम इस तरीके से ये तैयार हो जाता है जो अपने अभी बनाए हैं, समझ गए। तो इसके बाद में हम इस पर अंकन करेंगे। यहाँ सबसे पहले ये भूमध्य रेखा है, यहाँ पर 0 डिग्री दिखेंगे, उत्तरी गोलार्ध में 30 डिग्री, फिर 60 डिग्री, फिर 90 डिग्री, यह है उत्तरी गोलार्ध। दक्षिणी गोलार्ध में 30 डिग्री, 60 डिग्री और 90 डिग्री, ये यहाँ पर दक्षिणी गोलार्ध लिख देंगे। अब जो खड़ी रेखाएं हैं, जो ये आप खड़ी रेखाएं देख रहे हैं, इन खड़ी रेखाओं के बीच की संख्या को आपको निर्धारित करना है, कौन सी है वो देखनी है। उसके नीचे लिखेंगे 0 डिग्री। हमने यहाँ देख लिया है, यहाँ पर आ गया अपने पास में जीरो डिग्री, उसके बाद में तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ पचास डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री। यहाँ लिख देंगे हम पूरब। यहाँ पर क्या लिखना है आपको, पूरब लिख देना है। इस तरीके से पश्चिमी गोलार्ध में तीस डिग्री, साठ डिग्री, नब्बे डिग्री, एक सौ बीस डिग्री, एक सौ पचास डिग्री और एक सौ अस्सी डिग्री, और यहाँ लिख देंगे हम पश्चिम में एक सौ अस्सी डिग्री और यहाँ लिखेंगे ये पश्चिमी भाग। ठीक है, इसके बाद यहाँ पर हम बेलनाकार समक्षेत्र प्रक्षेप लिखेंगे और उसके बाद यहाँ पर हम लिख देंगे इसका आर एफ। तो इस तरीके से आपका समक्षेत्र बेलनाकार प्रक्षेप बन करके तैयार हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न आता है, आर एफ दिया गया है उनतीस करोड़ मापनी पर एक मर्केटर अथवा बेलनाकार यथाकृति प्रक्षेप की रचना कीजिए जिस पर संसार का मानचित्र बनाया जा सके। तो इसमें अक्षांश देशांतर रेखीय अंतराल कितना है, बीस डिग्री है। इसका हल करते हैं। देखिए ग्लोब का अर्धव्यास है, यहाँ पर आर दिया गया है, प्रश्न सूत्र वही है प्रश्न के अनुसार पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटा में दिए गए मा निरूपक भिन्न का हर। यहाँ पर आर अपने पास में कितना दिया गया है वो अपने को ज्ञात करना है। तो इसके लिए पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास कितना बताया था मैंने आपको, तिरसठ करोड़ पचास लाख में भाग दे देंगे हम किसका, उनतीस करोड़ का। अपने पास में दूरी आ जाती है दो पॉइंट अठारह सेंटीमीटर, दो पॉइंट अठारह सेंटीमीटर के अपने पास में दूरी आ जाती है, जो क्या दर्शा रही है, ये दर्शा रही है पृथ्वी का अर्धव्यास को दर्शाने वाली दूरी है। इस तरीके से आगे हम दूसरे स्टेज पर ज्ञात करते हैं। उसी प्रकार से जो पीछे के प्रश्नों में आपने ज्ञात की है भूमध्य रेखा की लंबाई, सूत्र वही है टू पाई आर, ये टू पाई आर हमसे गणना करेंगे। इसके बाद में दो गुणा बाईस बटा सात गुणा दो पॉइंट एक बराबर अपने पास में आ जाए तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर। तो भूमध्य रेखा की लंबाई कितनी आ गई है, तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर की दूरी। याद रखना है भूमध्य रेखा की लंबाई तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर। इसके बाद में तीसरे स्तर पर हम ज्ञात करते हैं दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल। तो अंतराल ज्ञात करने का वही सूत्र है टू पाई आर गुणा अंतराल बटा में तीन सौ साठ। प्रश्न के अनुसार अपने पास में आया है तेरह पॉइंट दो सेंटीमीटर टू पाई आर है, अंतराल बीस डिग्री का है और भाग हमने दिया तीन सौ साठ का, तो अपने पास में जवाब आया है पॉइंट सात तीन सेंटीमीटर। तो ये आपने को याद रखना है, एक तो पृथ्वी का अर्धव्यास, दूसरी भूमध्य रेखा की लंबाई और तीसरा यहाँ पर दिया गया है दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल।
20 डिग्री अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी, इसमें देखिए पॉइंट तीन पाँच छः यहाँ जो आया है ये 20 डिग्री अक्षांश का मान है। आर अपने पास हम ज्ञात कर चुके हैं, तो आर के स्थान पर मान रखने पर अपने पास में 2.1 से इसको गुणा करेंगे और अपने पास में संख्या आ जाएगी पॉइंट सात पाँच। पॉइंट सात पाँच जो है वो 20 डिग्री अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी है। इसके बाद हम ज्ञात करते हैं 40 डिग्री अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी, तो इसी तरीके से हम मान रखते हैं पॉइंट सात छः दो यहाँ जो आया है ये 40 डिग्री अक्षांश का मान है। इसको हम पृथ्वी के अर्धव्यास से गुणा करते हैं। पृथ्वी के अर्धव्यास से गुणा करने पर अपने पास में जो मान है आ जाता है कितना, 1.6 सेंटीमीटर। इस तरीके से हम 60 डिग्री अक्षांश का मान ज्ञात करेंगे भूमध्य रेखा से, तो यहाँ पर 60 डिग्री अक्षांश का जो मान है वो कितना है, 60 डिग्री अक्षांश का 1.317 है, जिसको हम आर से गुणा करते हैं तो यहाँ पर आर का मान रखने पर 2.1, तो अपने पास में माना जाता है 2.76 सेंटीमीटर। इस तरीके से हम 80 डिग्री अक्षांश की भूमध्य रेखा से दूरी ज्ञात करते हैं, तो 80 डिग्री अक्षांश का मान है यहाँ 2.436 से मल्टीप्लाई करेंगे पृथ्वी के अर्धव्यास को। पृथ्वी के अर्धव्यास से मल्टीप्लाई करने पर आर के स्थान पर 2.1 लिख देंगे, क्योंकि पृथ्वी का अर्धव्यास हम पहले ज्ञात कर चुके हैं 2.1 है, तो अपने पास में आ जाती है दूरी 5.1 सेंटीमीटर। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको आगे डायग्राम बनाते समय हमें आवश्यकता पड़ेगी 0.75 सेंटीमीटर की, पॉइंट एक पॉइंट छः की, यहाँ आवश्यकता पड़ेगी 2.76 की और आवश्यकता पड़ेगी 5.1 सेंटीमीटर की। लीजिए हम सबको यहाँ लिख लेते हैं। पृथ्वी का अर्धव्यास कितना है 2.1, इस तरीके से भूमध्य रेखा की लंबाई 13.2 सेंटीमीटर, देशांतर रेखाओं के बीच का जो अंतराल है 0.73 सेंटीमीटर, अक्षांशीय जो अंतराल है देशांतरीय वो 20 डिग्री का है। और यहाँ पर देखिए 20 डिग्री अक्षांश पर भूमध्य रेखा की दूरी हमें खींचनी पड़ेगी 0.7 सेंटीमीटर नाप करके। इसके बाद 40 डिग्री अक्षांश की रेखा खींचने के लिए हमें भूमध्य रेखा से 1.16 सेंटीमीटर की दूरी लेनी पड़ेगी। उसी प्रकार से 60 डिग्री अक्षांश दर्शाने के लिए 2.76 सेंटीमीटर की रेखा खींचनी पड़ेगी और इसी तरीके से 80 डिग्री अक्षांश दर्शाने के लिए भूमध्य रेखा से 5.1 सेंटीमीटर की दूरी यहाँ लेनी पड़ेगी। तो सर्वप्रथम आप एक सीधी रेखा खींचेंगे, इस रेखा की लंबाई कितनी रहेगी 13.2 सेंटीमीटर। याद रखना है इस रेखा की लंबाई 13.2 सेंटीमीटर रहेगी। इसके बाद इसके किनारे पे सीधी खड़ी रेखा खींचेंगे।
अब आपको देखना है, हमें यहाँ पर अक्षांश रेखाएं दर्शानी है। अंतराल कितने का है, 20 डिग्री का अंतराल है। तो 20-20 डिग्री के अंतराल से ये भूमध्य रेखा है, तो भूमध्य रेखा से 20 डिग्री अंतराल पर कितनी दूरी पर एक रेखा खींचनी है, तो इसके लिए आपको अपने चांदे की सहायता से भूमध्य रेखा से यहाँ से और ये पॉइंट सात पाँच की दूरी के नापनी है, इधर नापनी नाप करके रेखा खींचनी है। उसी तरीके से आप आपकी रेखा खींच देंगे। उसके बाद 40 डिग्री अक्षांश दर्शाने के लिए, 40 डिग्री जो अक्षांश है वो दर्शाने के लिए आपको फिर भूमध्य रेखा से, यहाँ भूमध्य रेखा से 1.6 सेंटीमीटर की, एक पॉइंट एक छः सेंटीमीटर की यहाँ से रेखा खींचनी होगी आपको, निशान लगाएंगे आप यहाँ से। उसके बाद में 60 डिग्री अक्षांश दर्शाने के लिए 2.7 सेंटीमीटर की रेखा लेंगे। कहाँ से लेंगे 2.7 सेंटीमीटर की रेखा? इसके अंदर आप देखेंगे कि ये रेखा आपको लेनी है, भूमध्य रेखा से दूरी नापनी है आपको 2.7 सेंटीमीटर। कहाँ से नापनी है? भूमध्य रेखा से नापनी है। तो इसके बाद में 80 डिग्री अक्षांश दर्शाने के लिए 5.1 सेंटीमीटर की दूरी लेंगे। वो दूरी भी आप कहाँ से नापेंगे? भूमध्य रेखा से ही नापेंगे। तो आपको इस तरीके से रेखाएं खींच देनी है। इनकी दूरी सारी कहाँ से नापी जाएगी? भूमध्य रेखा से ही नापी जाएगी। इस प्रकार से दक्षिणी गोलार्ध में भी आप नाप करके इस तरीके से इन रेखाओं को खींच देंगे। इसके बाद आपको बनानी है देशांतर रेखाएं। तो देशांतर रेखाएं बनाने के लिए आपको आपकी दूरी कितनी लेनी है, आपको बताया कि पॉइंट सात, पॉइंट सात सेंटीमीटर की दूरी लेंगे और यहाँ से नाप करके इसके किनारे से नाप कर भूमध्य रेखा पर निशान लगाएंगे। पॉइंट सात का निशान लगाया, आपने रेखा खींची, फिर पॉइंट सात का निशान लगाया यहाँ से, फिर आपने रेखा खींची सीधी, फिर पॉइंट सात का निशान लगाया, फिर रेखा खींची। आप चाहें तो इसके उत्तरी अक्षांश और इधर दक्षिणी अक्षांश पर दो जगह निशान लगा करके सीधी रेखा खींच सकते हैं। तो इस तरीके से पॉइंट सात सेंटीमीटर की दूरी लेकर के आप निशान लगाते जाएंगे और इस तरीके से रेखाएं खींचते चले जाएंगे। ध्यान रखना है इसका। इस तरीके से आप अपने पास में ये डायग्राम बन करके इस तरीके से तैयार हो जाता है जो हमने नाप करके किया है। ध्यान रखना है कि भूमध्य रेखा जो यहाँ पर दी गई, इस भूमध्य रेखा से ये दूरी नाप करके खींचनी है आपको, फिर ये दूरी भूमध्य रेखा से नाप के खींचनी है 60 डिग्री की, 80 डिग्री की जो है वो भी भूमध्य रेखा से नाप कर ही खींचनी है। इसके बाद इस पर नामांकन करेंगे।
यह है जीरो डिग्री अक्षांश, ये बीस डिग्री, चालीस डिग्री, साठ डिग्री और अस्सी डिग्री। ये सभी हमने कहाँ से नापी हैं? भूमध्य रेखा से। जीरो डिग्री अक्षांश से यहाँ तक की दूरी नाप करके फिर उसके बाद में जीरो डिग्री से चालीस डिग्री की दूरी नापी है, फिर जीरो डिग्री से स्केल रख करके साठ डिग्री तक की दूरी नापी है, फिर जीरो डिग्री से रख करके अस्सी डिग्री तक की जो दूरी पाँच पॉइंट एक सेंटीमीटर आई थी वो नापी है। तो इस तरीके से हम दोनों तरफ निशान लगाएंगे, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में। इस प्रकार से उत्तरी गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध में लिखेंगे आप बीस डिग्री अक्षांश, चालीस डिग्री अक्षांश, साठ डिग्री अक्षांश और अस्सी डिग्री अक्षांश। तो ये तो कौन सी रेखाएं हो गई? अक्षांश रेखाएं हो गई। अब हमें इसकी बीच की रेखा का ध्यान करना है, कौन सी बीच में जो कौन सी रेखा है जिस पर हम जीरो डिग्री लिख सकते हैं। तो आपके सामने आ गया है, यह है बीच की ग्रीनविच रेखा, जिसके इस तरफ पूरब है और इस रेखा के इस तरफ पश्चिम में पश्चिमी भाग है। तो यहाँ लिखेंगे बीस बीस डिग्री के अंतराल से हम इसमें रेखांकन कर देंगे। बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, एक सौ बीस, एक सौ चालीस, एक सौ साठ और एक सौ अस्सी डिग्री आपके पास में आ जाएगा। ये आ गया इसका पूर्वी भाग। इस तरीके से बीस डिग्री अक्षांश, चालीस डिग्री अक्षांश, साठ डिग्री अक्षांश, अस्सी डिग्री अक्षांश, सौ डिग्री अक्षांश, एक सौ बीस डिग्री अक्षांश, एक सौ चालीस डिग्री अक्षांश, एक सौ साठ डिग्री अक्षांश और एक सौ अस्सी डिग्री अक्षांश। ये आ जाएगा इसका पश्चिमी भाग। इस तरीके से आप इसकी गणना कर देंगे और ऊपर लिख देंगे मर्केटर या बेलनाकार यथाकृति प्रक्षेप आर एफ आई एक अनुपात उनतीस करोड़। इस तरीके से प्रक्षेप का निर्माण आप कर लेंगे। इसके बाद में अगला प्रश्न आता है, आर एफ एक अनुपात दो सौ चालीस चौबीस करोड़ मापनी पर एक मर्केटर या बेलनाकार यथाकृति प्रक्षेप की रचना कीजिए जिस पर संसार का मानचित्र बनाया जा सके। अक्षांश और देशांतर रेखाओं का अंतराल पंद्रह डिग्री का है। अंतराल महत्वपूर्ण है, इसका मापनी महत्वपूर्ण है, कौन सा प्रक्षेप बनाना है ये महत्वपूर्ण है। हल करते हैं इसको उसी प्रकार से गणना करेंगे। ग्लोब का अर्धव्यास आर दिया गया है, पृथ्वी का वास्तविक अर्धव्यास बटा में यहाँ पर दिए गए मापक का हर है। और हल करते हैं जब यहाँ पर तिरसठ हजार तिरसठ करोड़ पचास लाख मापनी के ऊपर एक बटा में यहाँ पर चौबीस करोड़ का भाग देंगे, अपने पास में दो पॉइंट छः सेंटीमीटर की दूरी यहाँ पर आ जाती है। दो पॉइंट छः सेंटीमीटर की दूरी यहाँ पर अपने पास में आ जाती है, जो पृथ्वी के अर्धव्यास को दर्शाती है। इसके बाद हम आगे ज्ञात करते हैं पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई। हमने यहाँ पर पहले क्या ज्ञात किया था, भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात की थी, लेकिन हमें यहाँ ज्ञात करना है पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई। अब इसका सूत्र जो दिया गया है वो है क्या, टू पाई आर कोटिजिया पैंतालीस। तो टू पाई आर में यहाँ पर देखिए आप दो गुणा बाईस गुणा दो पॉइंट दो पॉइंट जो छः यहाँ पर आए हैं ये क्या दर्शाए हैं, दो पॉइंट छः तो पृथ्वी का अर्धव्यास है। अब पॉइंट सात जीरो सात एक ये किसका मान है, कोटिज्या पैंतालीस का मान है, बटा में सात। इसको हल करने पर अपने पास में जाते हैं ग्यारह पॉइंट पचपन सेंटीमीटर। तो पैंतालीस डिग्री अक्षांश यानी पहले हमने यहाँ भूमध्य रेखा की लंबाई ज्ञात की थी, उसके स्थान पर हम पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई ज्ञात करते हैं, जिसका लंबाई आई है ग्यारह पॉइंट पचपन सेंटीमीटर। उसके बाद पंद्रह डिग्री अंतराल पर देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी, तो यहाँ पर पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई गुणा में अंतराल बटा में तीन सौ साठ। तो अपने पास में गणना जाती है, यहाँ पर पैंतालीस डिग्री अक्षांश वृत्त की लंबाई है ग्यारह पॉइंट पचपन गुणा अंतराल पंद्रह डिग्री का है और भाग हम दे देते हैं तीन सौ साठ का, तो अपने पास में पॉइंट चार आठ सेंटीमीटर की दूरी आ जाती है। तो इसके लिए हम पहले इनको लिख लेते हैं, जो जो डायग्राम बनाने में जिसकी आसानी रहेगी। अंतराल पंद्रह डिग्री का है, भूमध्य पृथ्वी का अर्धव्यास है दो पॉइंट दो पॉइंट कितना है, छः सेंटीमीटर है, और यहाँ पैंतालीस डिग्री अक्षांश पर जो लंबाई है वो ग्यारह पॉइंट पचपन सेंटीमीटर है, और दो देशांतर रेखाओं के बीच का अंतराल पॉइंट चार आठ सेंटीमीटर। तो सबसे पहले आप क्या बनाएंगे, एक पूर्ण वृत्त बनाना है। सबसे पहले आप पूर्ण वृत्त कि, किसको लेकर बनाएंगे, पूर्ण वृत्त बनाना है आपका अर्धव्यास लेकर के पूर्ण वृत्त। ध्यान रखना है दो पॉइंट छः सेंटीमीटर की दूरी प्रकार में लेंगे और एक वृत्त का निर्माण कर देंगे, एक वृत्त का निर्माण आपको कर देना है। इसके बाद इसको पूरब से पश्चिम को मिलाने वाली एक बीच में से एक रेखा खींचनी है आपको। फिर उसके बाद उत्तर से उत्तर से दक्षिण की ओर मिलाने वाली रेखा खींचनी है। ये उत्तरी ध्रुव है यहाँ पर, ये दक्षिणी ध्रुव है, ये पूर्वी भाग है और यहाँ पर पश्चिमी भाग है। इसके बाद आपको अंतराल जो दिया गया है, अंतराल देखिए कितने डिग्री का अंतराल दिया गया है, यहाँ पर पंद्रह डिग्री का अंतराल दिया गया है। तो पंद्रह डिग्री के अंतराल से आपको इस पर पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल पर कोण बना देने हैं। तो इस तरीके से आप बनाएंगे पंद्रह डिग्री, फिर तीस डिग्री, साठ, इस तरीके से आपको ये कोण बना देने हैं। इस तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में भी आपको ये कोण बना देने हैं पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से। तो पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से कोण बनाने पर इस तरीके की आकृति उभर के आपके सामने आ जाती है। याद रखना है पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से कोण बनाने हैं इसी अंतराल के अनुसार। इसके बाद में आपको क्या करना है, इन अंतरालों से इसमें कल्पना क्या की जाती है कि प्रकाश है वो कहाँ से निकल रहा है, इसके विपरीत ध्रुव से निकल रहा है, ठीक है, पश्चिमी ध्रुव से प्रकाश निकल रहा है। तो प्रकाश की किरणें जब इस पर पड़ेंगी तो किरणें सीधी जा रही हैं यहाँ से, इस तरीके से इन किरणों को यहाँ पर स्पर्श करते हुए आपको दर्शाना है, समझ गए। आपको कहाँ से स्पर्श करते हुए दर्शाना है, ये जो किरण निकल रही है ये किरण इस उत्तरी ध्रुव को स्पर्श करते हुए निकल रही है, फिर इसके बाद में यह आपने जो कोण बनाया था इस कोण को स्पर्श करते हुए निकल रही है, ये इस कोण को स्पर्श करते हुए आगे बढ़ रही है। इस तरीके से ये जो है इस कोण को स्पर्श करते हुए आगे बढ़ रही है। इसके बाद यहाँ पर देखिए ये तीस डिग्री के कोण को स्पर्श कर रही है और ये पंद्रह डिग्री के कोण को स्पर्श कर रही है। जितनी भी ये रेखाएं यहाँ विपरीत दिशा केंद्र से आ रही हैं तो यहाँ 15 डिग्री को स्पर्श कर रही है, ये साठ, पंद्रह तीस डिग्री को, ये पैंतालीस डिग्री को, साठ डिग्री को, पिचहत्तर डिग्री को और नब्बे डिग्री को स्पर्श करती हुई रेखाएं किरणें गुजर रही हैं। तो इसके बाद में इसी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में भी आप इनको स्पर्श करती हुई रेखाएं खींच देंगे। ये अब ये जो आपने रेखा खींची है, ये जो रेखा आप ध्यान रखना है, ये रेखा किस स्थान पे स्पर्श कर रही है, यहाँ 45 डिग्री का कोण है, 45 डिग्री उत्तरी और 45 डिग्री दक्षिणी। ध्यान रखना ये जीरो डिग्री है, ये 15, ये 30 और ये है 45। तो ये 45 डिग्री को स्पर्श करते हुए ये रेखा खींचनी है आपको। ये रेखा यहाँ से इसको स्पर्श करते हुए नहीं खींचनी है, कहाँ से खींचनी है फिर से देखिए, 45 डिग्री को स्पर्श करते हुए खींचनी है आपको ये रेखा, 45 डिग्री से स्पर्श करती हुई ये रेखा आपको खींचनी है। इसके बाद में आप ये भूमध्य रेखा की आपको खींचनी है। यहाँ पर ये है 11.55 सेंटीमीटर, जो 45 डिग्री अक्षांश पर जो आप ये से रेखा खींचेंगे इस तरीके से, या 45 डिग्री जो अक्षांश है, इस 45 डिग्री अक्षांश से जो रेखा खींचेंगे, इस 45 डिग्री अक्षांश से, इस 45 से, जो कितनी लंबी होगी, 11.55 सेंटीमीटर। तो मैंने आपकी सुविधा के लिए सबसे पहले आपको भूमध्य रेखा के बारे में इसमें बता दिया है। तो उसके बाद में यहाँ से आप उन्हीं रेखाओं को इस तरीके से पॉइंट ग्यारह पॉइंट पचपन सेंटीमीटर की सीधी सीधी रेखाएं उत्तरी गोलार्ध में और दक्षिणी गोलार्ध में खींच लेंगे। जो कहाँ से निकलेंगी ये रेखाएं ध्यान रखना है। आप देखिए ये रेखा यहाँ से निकल रही है, ये रेखा यहाँ से निकल रही है, ये रेखा यहाँ से निकल रही है। इस रेखा से जहाँ से स्पर्श कर रही है, देखिए ये जो किरणें जहाँ इस कागज़ पर पड़ रही हैं, यहाँ से ये रेखा को इस स्थान से आगे बढ़ाना है, ये इसको इस स्थान से आगे बढ़ाना है। ये किरणें जो दी गई हैं, ये किरणें यही निर्धारित करनी करती हैं कि आपको अक्षांश रेखाओं के बीच में कितना अंतराल रहेगा। इसके बाद आपको देशांतर रेखाएं बनानी है। तो देशांतर रेखाएं आपको बनाने के लिए कितनी दूरी लेनी पड़ेगी, पॉइंट चार आठ सेंटीमीटर की दूरी लेनी पड़ेगी। आपको ये दूरी इन 45 डिग्री अक्षांश पर नाप करके निशान लगा लेने हैं। इधर दक्षिण गोलार्ध में 45 डिग्री अक्षांश पर निशान लगा लेना है। कितनी दूरी लेकर के, पॉइंट चार आठ सेंटीमीटर की दूरी लेकर के। उसके बाद में आप सब पर निशान लगा देंगे और इस तरीके से देशांतर रेखाओं का निर्माण कर देंगे। अब ये 15-15 डिग्री के अंतराल से कितनी रेखाएं हैं आप इसको ज्ञात करके इस तरीके से आपका डायग्राम बन करके तैयार हो जाता है। तो इसमें बीच वाली जो रेखा आती है वो कौन सी है, भूमध्य रेखा है। और आपकी जो 45 डिग्री अक्षांश है आप इसमें देख लीजिए 0, 15, 30 और 45, ये 45 डिग्री अक्षांश है। इसी प्रकार से दक्षिणी गोलार्ध में ये 45 डिग्री अक्षांश है। इन 45 डिग्री अक्षांश को स्पर्श करते हुए आधार मानकर इस ग्लोब, इस प्रक्षेप की रचना की जाती है। आप देखिए इसमें ये जो विपरीत ध्रुव से प्रकाश निकल रहा है, ये इन रेखाओं को स्पर्श करते हुए यहाँ पर दर्शाया गया है। अब इस पर नामांकन करेंगे, भूमध्य रेखा पे जीरो डिग्री लिखेंगे, उसके बाद तीस डिग्री, साठ और नब्बे डिग्री। मैंने यहाँ सीधा लिख दिया है, तो आप इसमें क्या लिखेंगे, जीरो, पंद्रह, तीस, फिर पैंतालीस, फिर साठ, फिर इस तरीके से नब्बे डिग्री लिख देंगे लास्ट तक। इसी तरीके से दक्षिणी गोलार्ध में उत्तरी भाग है, दक्षिणी गोलार्ध में पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से आपको लिख देना है। आप चाहो तो तीस, साठ, नब्बे भी लिख सकते हो। इस तरीके से अब आपको देखनी है देशांतर रेखा लिखने के लिए बीच का भाग कौन सा है, तो ये बीच का भाग है जहाँ जीरो डिग्री लिखेंगे, इसके पूर्व में लिखेंगे तीस, पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से आप इन रेखाओं को लिख देंगे। ये पूर्वी भाग हो गया। अब पश्चिमी भाग के अंदर इन रेखाओं को रेखांकन करेंगे, इस तरीके से ये पश्चिमी भाग हो गया। तो पंद्रह पंद्रह डिग्री के अंतराल से आप लिख सकते हैं, तीस तीस डिग्री के अंतराल से लिख सकते हैं यदि जगह कम है तो। तो इस तरीके से ऊपर लिखेंगे मर्केटर बेलनाकार यथाकृति प्रक्षेप, आर एफ इसका है एक अनुपात चौबीस करोड़। तो इस तरीके से आपका प्रक्षेप का निर्माण हो जाता है। अब आप जो भिन्न भिन्न प्रकार के जो प्रक्षेप हैं आपको बताया गया था, कॉनिकल projection, बेलनाकार प्रक्षेप, जेनिथल projection. तो इस सिलेंड्रिकल projection का टॉपिक तो कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम कॉनिकल projection और जेनिथल projection का टॉपिक डालेंगे, जो आप पहले सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और उसके बाद अपने दोस्तों को, मित्रों को, जो भी आपकी कक्षा के अनुरूप हैं उनके पास शेयर कीजिए, उनके पास भेजिए, जो घर बैठे आराम से अपना प्रैक्टिकल फाइल का काम आसानी से कर सकते हैं।